क्या सिखा रहे हैं आप पूरे Bihar के अफसरों को, किस लत में फंसा रहे हैं कि आज हर एक पुलिस वाला जो है कितना अपराधी पकड़ता है ये तो पता नहीं। पटना में तेरह तेरह आईपीएस की पोस्टिंग की गई है, रोज एक दो तीन हत्या होती है, बड़े बड़े लोगों की हत्या होती है, क्योंकि सारे लोग को शराबबंदी के नशा लगा हुआ है, उसी के नशा में लोग झूम रहा है लोग। और ये Bihar के लिए बहुत घातक हुआ। शराबबंदी करना जो है वो शराब बिकने से ज़्यादा खतरनाक Bihar में हो चुका है।
Bihar में जो शराबबंदी है उससे सबसे ज़्यादा घाटा गरीबों का है, क्योंकि गरीब रिक्शा चालक है, ठेला चालक है, दिन भर मजदूरी करते हैं और शाम में पहले शराब पीकर सो जाया करते थे। अब 200 का शराब 400 में है, तो गरीब शराब पिए कैसे? और पीता भी है तो जेल में गरीब लोग ही जाते हैं।
कौन नहीं जानता है कि Bihar में एसपी का पोस्टिंग जो होता है वो शराब के इलाकों और खपत को लेकर होता है। कौन नहीं जानता है कि एसपी साहब थानेदार को लगाते हैं तो वहां भी पहले से फिक्स रहता है कि ये थाने वाले जो हैं यहाँ पर शराब का इतना काम होता है, इसके एवज में इतना पैसा देना होगा इनको। जनसंख्या नियंत्रण पर बात आता है तो जागरूकता की बात करते हैं, लेकिन इसके अलावा जो भी कानून है, चाहे वो शराबबंदी हो, दहेजबंदी हो, बाल विवाह हो, पॉलिथीन का उपयोग हो, सभी के लिए कड़े कड़े कानून बनाते हैं।
पुलिस भी
कौन कहता है कि Bihar में शराबबंदी है? शराबबंदी होता तो ये फिर कैसे लोग मर जाते? आखिर नीतीश कुमार ने इसे शुरू किया था इसलिए ना कि गरीब लोग जो हैं वो अपने आमदनी का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो शराब पीने में बर्बाद कर देते हैं।
लेकिन एक जी
पहले पहले जो है बता देता हूँ, पहले अगर सौ रुपये का वो शराब पीते होंगे तो आज उसी शराब को खरीदने में उन्हें चार से पाँच सौ रुपया लग रहा है, जान भी गंवाना पड़ रहा है, आंखों की रोशनी भी चली जा रही है। कैसा शराबबंदी है?
नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप। Bihar में शराबबंदी है और 1 अप्रैल 2016 को शराबबंदी हुई थी, लेकिन 5 अप्रैल 2016 से पूर्ण शराबबंदी है। ड्राई स्टेट है Bihar, शराब का नामो निशान नहीं है, लेकिन फिर भी जहरीली शराब से हर साल कितने लोगों की मौत हो जाती है। पिछले 11 महीने का डाटा अगर देखें तो सरकारी डाटा है, पचासी लोगों की मौत हुई है और इसमें कई लोगों की आंखों की रोशनी भी गई है। कई बार ये खबर आती होगी आपके भी पास, लगातार Bihar के कोने-कोने से खबर आती है। अभी बेतिया और मुजफ्फरपुर से भी खबर आई है। हालांकि स्थानीय प्रशासन और थानाध्यक्ष को निलंबित कर दिया गया है, लेकिन इसके पीछे का जिम्मेदार कौन है, इसके पीछे क्या कहानी है, इन्हीं बातों पर आज चर्चा होगी। हमारे साथ आदेश पुरी हैं और भी जो डाटा है शराबबंदी को लेकर वो हम आपको बाद में बताएंगे। चलते हैं आदेश पुरी के साथ, क्या मामला है शराबबंदी के बाद और भी शराब की खपत Bihar में बढ़ गई है, इसके पीछे का कारण क्या है, क्या पूर्ण रूप से शराबबंदी हो पाई है, क्या सरकार के ऊपर जो आरोप लगते हैं वो आरोप सही है और सरकार जो सफाई देती है वो सफाई किस हद तक सही है।
देखिए, शराबबंदी जो Bihar में है वो सरकार के बजट में बंद है, सरकार के जो सरकारी कागज़ होता है उसमें बंद है।
जी।
और इससे जो है Bihar सरकार को राजस्व नहीं मिलता है। लेकिन आपको हम बता दें कि शराबबंदी जो है 2016 से कहीं ज़्यादा स्तर पर Bihar में होता है। ये पैरेलल इकोनॉमी अपना कर लिया है। ये बीस हज़ार करोड़, तेजस्वी यादव नेता विपक्ष हैं, उनका कहना है कि बीस हज़ार करोड़ का ये पैरेलल इकोनॉमी है जिसका फ़ायदा उठाते हैं माफिया, राजनीतिक दल के में बैठे हुए रसूखदार लोग, फिर से पुलिस अधिकारी, फिर से आबकारी विभाग के अधिकारी जो हैं वो इसका फ़ायदा उठाते हैं।
जी जी जी। लोग।
आप ही सोचिए ना कि करोड़ों लीटर जो है अवैध शराब की बरामदगी हर एक साल, हर एक साल होती है। शायद ऐसा कोई दिन ना होता हो जिस दिन Bihar के किसी कोने में एक जगह या अनेकों जगह शराब की एक बड़ी खेप ना पकड़ी जाती है।
जी।
एक पूरा नेक्सस बना हुआ है। ये आप बात कर रहे हैं पिछले तीन दिनों में लगभग पैंतीस लोगों की मौत हो गई है, लेकिन जो ज़मीनी आंकड़ा है, ये सरकारी आंकड़ा है, ज़मीनी आंकड़ा है वो बता रहे हैं कि पचास से ज़्यादा लोग मरे हुए हैं, जिसके बारे में कोई अभी तक डाटा नहीं है, जिसको प्रशासन अपना जो है इमेज खराब होने के डर से उसके बारे में बता नहीं रही है।
जी जी जी। जी।
तो ये जो नाटक चल रहा है Bihar में शराबबंदी का कि हमने शराबबंदी किया है, बड़ा ही सख्त कानून है, ये साबित कर रहा है कि आप कितना भी कड़ा कानून बना ले, जब तक आप जागरूकता नहीं फैलाएंगे तब तक ये खत्म नहीं होने वाला है। नीतीश कुमार जनसंख्या नियंत्रण पर बात आता है तो जागरूकता की बात करते हैं, लेकिन इसके अलावा जो भी कानून है, चाहे वो शराबबंदी हो, दहेजबंदी हो, बाल विवाह हो, पॉलिथीन का उपयोग हो, सभी के लिए कड़े कड़े कानून बनाते हैं।
पुलिस विधेयक भी है।
जैसे तो इसके लिए जरूरी है जागरूकता फैलाना। शराब भी जो पीना जो है वो सामाजिक कुरीति है, इसे आप कानून बना के खत्म नहीं कर सकते हैं। दहेजबंदी आपने किया, उन्नीस सौ पचपन में दहेजबंदी का एक्ट लगा हुआ है दहेज प्रथा के खिलाफ, लेकिन जागरूकता नहीं फैलाइएगा तो कहाँ से खत्म होगा ये। तो शराब जो है कुछ Bihar में नहीं हुआ है। Bihar में जो शराब की इकोनॉमी जो है वो पहले से शराबबंदी के दौरान ज़्यादा बढ़ी हुई है और शराब का खपत भी बहुत ज़्यादा हुआ है।
जी।
कौन कहता है कि Bihar में शराबबंदी है? शराबबंदी होता तो ये फिर कैसे लोग मर जाते? आखिर नीतीश कुमार ने इसे शुरू किया था इसलिए ना कि गरीब लोग जो हैं वो अपने आमदनी का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो शराब पीने में बर्बाद कर देते हैं।
जी।
आज उससे ज़्यादा बर्बाद हो रहा है।
लेकिन एक जी।
पहले पहले जो है बता देता हूँ, पहले अगर सौ रुपये का वो शराब पीते होंगे तो आज उसी शराब को खरीदने में उन्हें चार से पाँच सौ रुपया लग रहा है।
जी।
जान भी गंवाना पड़ रहा है, आंखों की रोशनी भी चली जा रही है। कैसा शराबबंदी है?
जिस सरकार के आ, सरकार में शामिल है जीतन राम मांझी, उन्होंने कुछ दिन पहले बयान दिया था कि Bihar में जो शराबबंदी है उससे सबसे ज़्यादा घाटा गरीबों का है, क्योंकि गरीब रिक्शा चालक है, ठेला चालक है, दिन भर मजदूरी करते हैं और शाम में पहले शराब पीकर सो जाया करते थे, अब 200 का शराब 400 में है, तो गरीब शराब पिए कैसे? और पीता भी है तो जेल में गरीब लोग ही जाते हैं, जो अमीर है जेल गए छूट करा गए, गरीबों को इसका सबसे ज़्यादा खामियाजा भुगतना पड़ता है।
बात सही है, गरीबों को भुगतना पड़ा, गरीब को तो जेल जाना पड़ता है, जान भी गंवाना पड़ता है।
जी।
ये दोनों चीज़ उनके साथ हो रहा है, बड़ा ही घातक हो रहा है। देखिए शराब जो है वो सरा समाज की सच्चाई बन चुकी है। आप देखिए ना, आप Bihar के चारों तरफ ये कैसा कानून बना है कि आप Bihar का बॉर्डर क्रॉस करते हैं, ये साधारण पेय पदार्थ है जो लोग पीता है लोग, Bihar में इसे एक बहुत बड़ा क्राइम बना दिया गया है।
जी।
आप देखिए उत्तर प्रदेश, झारखंड देखिए, पश्चिम बंगाल देखिए, नेपाल देखिए, पूरा देश देखिए, देश की राजधानी दिल्ली है, हजारों लाखों लीटर रोज शराब वहाँ पर चलता है, बड़े बड़े होटल में चलता है, आ, आ, उसके लिए बनाया गया है शराब कैफे है, बार है, ये सब कुछ बनाया गया है। अब Bihar में ये एकाएक इतना कड़ा कानून इम्प्लीमेंट कर दिए कर दिया आपने। एक तो राजस्व का आपको बहुत ज़्यादा घाटा हुआ, लोग मान नहीं रहे हैं। कैसे आप एक कानून बना देने से क्या लोग मान जाएंगे? क्या जागरूकता की आप बात करते हैं। और जीतन राम मांझी का बात रहा, जीतन राम मांझी शराबबंदी को लेकर हमेशा से वो क्लियर कट बोलते हैं। वो कहते हैं कि आप रात को 10 बजे जो आ, पटना का ये जो जो इलाका है जहां नेता लोग रहते हैं, जो सर्कुलर रोड, आ, फिर से हो गया आपको स्ट्रैंड रोड हो गया, फिर से अने मार्ग हो गया, दशरथ मार्ग हो गया, फिर से ऑफिसर्स जो क्वार्टर हुआ, वहां पर रात को 10 बजे अगर ब्रेथ एनालाइजर को लेकर अगर जांच किया जाए तो मैक्सिमम लोग शराब के नशे में मिलेंगे।
जी। जी जी जी। जी।
सही बात भी है ये। अमीर लोग नहीं फंस रहे हैं, अमीर लोग जो हैं वो ब्रांडेड पीते हैं, घर में पीते हैं। गरीब लोगों को सौ रुपये का चीज़ पाँच सौ में पीना पड़ रहा है और जहरीला मिल जा रहा है, मिलावटी का मिल जा रहा है।
जी।
आप कितने लाख भट्टियां खत्म की जा रही है, कौन नहीं जानता है पंचायत चुनाव में जम के शराब चल रहा है।
जी जी।
और ये पंचायत चुनाव का ही परिणाम है कि ये ऐसा हुआ है। नीतीश कुमार जो है हर एक कुछ भी घटना होता है तो उसके लिए जिम्मेवारी तय करते हैं। एक अधिकारी को पकड़ा जाएगा, दंड दिया जाएगा और उसे जेल भेज दिया जाएगा।
जी जी।
लेकिन Bihar में अभी तक 125 लोग रजिस्टर्ड मरे हैं शराबबंदी के कारण, तो आखिर सीएम पर कब जिम्मेवारी आएगा?
जी।
आखिर पूरा का हेड जो है वो मुख्यमंत्री हैं यहाँ पर, तो सीएम कब जिम्मेवारी लेंगे? वो दूसरे के माथे पर कब तक खेलते रहेंगे? अपना चेहरा बचाने के लिए मेरा चेहरा साफ रहे, दूसरे को कितना दागदार करते रहेंगे? कौन नहीं जानता है कि Bihar में एसपी का पोस्टिंग जो होता है वो शराब के इलाकों और खपत को लेकर होता है। कौन नहीं जानता है कि एसपी साहब थानेदार को लगाते हैं तो वहां भी पहले से फिक्स रहता है कि ये थाने वाले जो हैं यहाँ पर शराब का इतना काम होता है, इसके एवज में इतना पैसा देना होगा इनको। सारा लोग जानता है इस चीज को। केवल झूठ बताने वाला बात एक एक कागज में आप दिखा देते हैं कि नहीं ऐसा नहीं है, सुशासन की सरकार है, कुछ भी नहीं है। शराबबंदी एकदम से फ्लॉप है। आपको मैं बताता हूं हमेशा कि जो भी गाड़ी पकड़ाता है, जो आप सुनते होंगे ट्रक पकड़ाया पूरा, ये वो पुलिस नहीं पकड़ती है, वो पहले से साठ गांठ रहता है कि पांच ट्रक निकालने के बाद एक ट्रक आपको पकड़वा देना है।
जी जी। जी।
और जो पकड़ाता कौन है? पकड़ाता है एक ड्राइवर, एक खलासी।
और माफिया जो है उसके नाम पर क्या है, एक आदमी फिक्स किया रहता है जो दो लाख रुपया लेगा, दो तीन महीना जेल रहेगा, बेल पर निकल जाएगा वो, कि कागज पर हम दिखा देंगे कि हमने इसके खिलाफ कार्रवाई की। आप कहाँ दूसरे स्टेट में जाकर, हरियाणा या किसी बता दीजिए बड़े माफिया को आपने पकड़ा हो, नेपाल के किसी बड़ी माफिया, बड़े माफिया को पकड़ा हो, बंगाल के या झारखंड के, सभी जगह से आता है शराब। केवल दिखाने के लिए उसके पर बलि चढ़ रहा है ये लोग। पार्टी जो है जीत का जश्न मना रहा था और यहाँ पैंतीस लोग जो है बर्बाद हो गए, उनके घर में कमाने वाला चला गया। केवल जो है ये दिखाने के लिए, एक दिखाने के लिए कि अहम का बन चुका है कि हाँ हमने शराबबंदी किया, शराबबंदी किया। फायदा यही है कि सड़कों पर नहीं लोग नाचते हैं, हुल्लड़बाजी नहीं होता है, लेकिन सारे कोई जो पीने वाला है वो पी रहा है।
जी जी
Bihar का आज बहुत बड़ा इकोनॉमी जो है, पैसा जो है दूसरे राज्यों में जा रहा है। और शराबबंदी इतना फायदे का बिजनेस हो गया है इन माफियाओं के लिए कि अगर कल से किया भी जाए कि हाँ शराबबंदी को ओपन किया जाएगा, वो ही नहीं होने देंगे कभी, क्योंकि इतना ज़्यादा उनको फायदा हो रहा है।
जी, फायदा हो रहा है।
कौन नहीं जानता, क्या नीतीश कुमार नहीं जानते हैं कि उनके अफसर जो हैं, उनके अधिकारी जो हैं और जो आबकारी विभाग के लोग हैं वो पैसा नहीं लेते हैं? आप ही सोचिए ना कि सारे देश में ये ये कुछ नहीं है शराब पीना, इसके चलते आप सैकड़ों पुलिस वाले को आपने दंडित कर दिया, जेल भेज दिया, थानेदारी से हटा दिया आपने।
जी जी।
कौन नहीं जानता है कि बड़ा एसपी साहब जो हैं, अब इतना ही अब Bihar में होता भ्रष्टाचार का जांच चल रहा है। पहले एक बीआईएस अधिकारी पर कार्रवाई किया गया है, एक बीएसपी पर कार्रवाई किया गया है, डायरेक्ट एसपी सुधीर कुमार पोरिका तो उन पर आज तक कार्रवाई नहीं किया गया है। केवल दिखाने के लिए छोटे मोटे अति को थानाध्यक्ष को आपने कर दिया, सस्पेंड हुआ है, गारंटी है दूसरा जो वहां पर थानेदार आएगा उसको भी शराब का पैसा देना पड़ेगा एसपी साहब को, और उसके लिए भी पैसा देना पड़ेगा उसमें पोस्टिंग के लिए।
थानाध्यक्ष। जी जी।
ये सारा कोई खेल जानता है। नाटक चल रहा है शराबबंदी के नाम पर Bihar में और लोग फालतू में मारे जा रहे हैं।
ये सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि सरकार में शामिल जो मंत्री हैं उन पर भी कई बार इस तरह के आरोप लगे हैं। और एक बार फिर से शराबबंदी को लेकर जीतन राम मांझी ने कहा है, उनकी पार्टी की तरफ से ऑफिशियली बयान आया है कि विपक्षी दलों की साजिश है। तो विपक्षी दलों की साजिश है तो आप साजिश को खत्म क्यों नहीं कर देते हैं, इसको बंद कर दीजिए आप।
वही तो मुझे पता नहीं, ये ये पता नहीं चल रहा है कि सरकार क्या इतनी कमजोर हो गई है कि अगर विपक्षी दल साजिश करे तो गिरफ्तार कीजिए आप उनको।
जी
आपने कितने विपक्षी दलों वालों को गिरफ्तार किया, कितने विधायक को गिरफ्तार किया, कितने एमएलसी को गिरफ्तार किया है, कितने एमपी को आपने गिरफ्तार किया है। केवल बेवकूफ बनाने के लिए आप कह देते विपक्षी दल की साजिश है। सारा सरकार आपके हाथ में है, मशीनरी आपके हाथ में है, पुलिस आपके हाथ में है, गिरफ्तार कीजिए ना आप। कौन आपको रोक रहा है गिरफ्तार करने से? आप तो कहते ही हैं कि भ्रष्टाचारियों को हम किसी भी हालत में कोई भी हो उसे हम नहीं बकसने वाले, तो क्यों बकस रहे हैं आप?
जी जी
जब आपको पता है कि विपक्षी लोग ऐसा कर रहे हैं तो उसके सरगना को पकड़िए, अंदर लाइए उसको।
जी
जब ऐसा आप, क्योंकि लोग मर रहे हैं, Bihar के गरीब लोग मर रहे हैं, ये शराबबंदी के इस खेल के चलते ये।
जी जी।
और आपको पूर्ण शराबबंदी बताइए कि आप फेज बाई फेज में बंद करते, Bihar में सप्लाई कम कर देते, भट्टी को इजाज़त नहीं देते, अंग्रेजी शराब को इजाज़त देते, महंगा कर देते, एक आई एक सीधे आपने पाँच तारीख को कर दिया कि शराबबंदी रहेगा।
जी, अब कुछ डाटा हम देना चाहेंगे आपको कि Bihar में शराबबंदी की स्थिति क्या है। हमारे पास जो डाटा निकलकर सामने आई है, 1977 में कर्पूरी ठाकुर जो Bihar के तत्कालीन मुख्यमंत्री थे, उन्होंने शराबबंदी किया था और शराबबंदी के बाद शराब की खपत इतना बढ़ गई कि डेढ़ साल के अंदर उनको वापस लेना पड़ा। Bihar में फिर से वही स्थिति बन रही है। हालांकि मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि शराबबंदी हम वापस नहीं लेंगे, महिलाओं के हित में है और महिला का एक बड़ा वोट बैंक नीतीश कुमार के समर्थन में है, ये बात सच है। और इसी बात को लेकर जी
कहाँ से पहले बात है, कहाँ से महिलाओं का एक बहुत बड़ा वोट जो उनके समर्थन में है।
जी
ऐसा रहता तो नीतीश कुमार पिछले साल तैंतालीस पर क्यों आ जाते?
जी।
ऐसा रहता तो आरजेडी पचहत्तर चली गई, बीजेपी चौहत्तर चला गया, ये आप कहां से पिछड़ गए? लोग कहता है कि लोजपा के चलते, क्या लोजपा इतना बड़ा मुद्दा है? आप पंद्रह साल काम करके लोजपा जो कि Bihar में कभी शासन तक नहीं किया, जिसके नेता नहीं रहे, उनके बेटा हैं, उनसे आप इतने कमजोर हो गए कि वो आपको तीसरे नंबर की पार्टी बना दिया।
जी। जी जी।
तो फिर आप किस नाते कहते हैं कि महिला इनको वोट देती है? महिला इनको वोट देती तो आधी आबादी है भाई, वो वो कैसे ये हार जाते उस पर फिर तैंतालीस सीट कैसे आ जाते?
जी जी। जी।
महिला वहिला कुछ किसी को नहीं देता है, ये अहम का एक विषय बन गया है और ये शराबबंदी ऐसा विषय बन गया है नीतीश सरकार के लिए जो निगलते बन रहा है ना उगलते बन रहा है।
जी।
शराबबंदी चालू रख रहे हैं, आपकी रोज खिंचाई हो रही है, रोज शराब पकड़ा जा रहा है, मजाक बन के पूरे देश में और राज्य में रह चुका है शराबबंदी, और आप इसे हटा भी नहीं सकते, फिर आपका इमेज हो जाएगा ये।
जी जी, वही हाल होगा।
तो बलि पर चढ़ा रहे हैं लोगों को, शराब शराब का पूरा खेल चल रहा है, डिलीवरी बॉय बन गया यहाँ पर, जो कि घर घर जो है जिसे स्कूल जाना चाहिए वो बैग में शराब का बोतल लेके पहुंचा रहा है एक दूसरे के घर पे।
जी।
फिर से है कि आप कौन शराब नहीं पता ही नहीं, नीतीश कुमार ये दावा कर सकते हैं कि उनको पता नहीं है शराबबंदी हो रहा है। कुछ लोग गड़बड़ करने वाले हैं, कुछ लोगों की संख्या इतने हजारों में कैसे है, लाखों में कैसे है?
जी।
हाई कोर्ट ने मना कर दिया था कि इतने बड़े मामले में हम बड़ी संख्या में केस हम नहीं सुन सकते हैं, हम हमको इसके लिए पूरा एक नया न्यायपालिका बनाना पड़ा।
न्यायपालिका बनाना होगा।
तो कुछ लोग कैसे हो गए ये?
जी।
ये तो बहुत ज्यादा लोग हैं। और शराब जो है वो समाज की शाश्वत सच्चाई है, हर एक लोग पीता है, हर एक जगह पीता है लोग, इसको मना नहीं कर सकते हैं आप।
जी।
और देखिएगा कर्पूरी ठाकुर तो डेढ़ साल बाद मान गए अपनी गलती। देखिए कोई भी नियम जो है बना देने से नहीं होता है, नियम का एनालिसिस करना चाहिए। अगर कुछ आपसे चूक हुई है तो सुधारिए, और नहीं सुधरने वाला है तो उसको आप वापस हो जाइए उससे।
जी। जी जी।
शराब ऐसा हो चुका है, अब आप बात करते हैं पढ़े लिखे सोसाइटी की, पढ़े लिखे सोसाइटी में सबसे पहले लोग दारू पीना सीखता है लोग।
कौन जो है, आप देखिए ना, जितना हायर एजुकेशन वहाँ लोग सब लोग दारू पीते हैं, जितने बड़े शहर मैक्सिमम लोग दारू पीते हैं। तो आप Bihar को आगे करने की बात करते हैं, यहाँ के युवा जो हैं, आप अपने राज्य में तो कुछ वैसा नहीं है कि यहाँ पर रहेंगे, दूसरे राज्यों में जाते हैं, वो पीने का सीखते हैं, वो सोसाइटी देखते हैं, और आप जो हैं उसको लागू किए हुए हैं, जबकि ये पता है कि सौ रुपये का कहाँ से समझदारी है, आप ही बताइए ना कि सौ रुपये का चीज़ आप पाँच सौ रुपये में पी रहे हैं और आपको पूरा वो आसानी से अवेलेबल है। पुलिस वाले तक अब गिरफ्तार करना छोड़ दिए हैं, वो चेक नहीं करते हैं, वो कहें कि क्या है यार, क्या फायदा है इससे।
जी।
आखिर वो आप पकड़ने जाते हैं, इतने बड़ा संख्या है कि उस पर आप करेंगे तो केवल शराब शराबियों को ही पकड़ते रह जाएंगे।
जी। बाकी बाकी सब क्राइम का रेट बढ़ जाएगा।
आप फिर आपको और दूसरा काम करना है, आपको दूसरा काम भी करना है। और इतना फायदा का ये बिजनेस हो गया है कि आप सोचिए ना आप ही कि पचास रुपए का चीज़ पाँच सौ में बिक रहा है, कौन नहीं करना चाहेगा। सब कोई चोरी चिपके जो है, इतना ये अट्रैक्टिव ही बना दिया गया है शराबबंदी करके शराब के बिजनेस को कि पहले जो है ये बहुत बड़ा एक बिजनेस नहीं होता था, लेकिन आज बहुत बड़ा बिजनेस हो गया है।
जी।
वैसे वैसे लोग इसमें शामिल हो गए हैं जो कि आज तक शराब को छुए तक नहीं है, लेकिन वो पेटी का पेटी खपा देते हैं वो।
जी।
तो ये आपने क्या किया शराबबंदी के नाम पर? देखिए, कोई नियम वापस लेना जो है वो गलत नहीं है, वो हाँ अगर इंप्लीमेंट नहीं हो रहा, उसका साइड इफेक्ट ज़्यादा आ रहा है, तो उसे आप वापस ले सकते हैं, इसमें किसी का इमेज खराब नहीं होता है।
जी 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 जी। इसी बात पे जब हम आपको बताते हैं कि जब डॉक्टर्स कोई दवाई देते हैं और वो दवाई साइड इफेक्ट करने लगता है तो वो भी अपना गलती मान लेते हैं और कहते हैं कि ये दवा गलत थी और हम इसे वापस लेते हैं, दूसरी दवाई आपको देते हैं।
हम्म देखिए ना आप,
तो मुख्यमंत्री जी को भी दूसरी दवाई देनी चाहिए Bihar की जनता को।
हाँ देखिए, अब खजूरबानी का ही घटना हुआ गोपालगंज का, उन्नीस लोग मारे गए थे दो हज़ार सोलह में, आपने नौ आदमी को फांसी की सजा दिया, इसी साल फांसी का सजा हुआ, उसमें जो गुनहगार है कहाँ खत्म हुआ? पैंतीस लोग तो तीन दिन में मर गए जहरीली शराब शराब से।
जी जी।
अगर आपके फांसी देने से वो डर जाते हैं तो फिर ये पैंतीस लोग क्यों करते हैं, ये जहरीली शराब क्यों बनाते हो? अभी हम गारंटी के साथ कह रहे हैं, अभी Bihar में बहुत जगह चल रहा है ये भट्टी। बताइए, आप ही ने आप ही आ, आ, रिपोर्ट बता रहे थे कि लाखों में भट्टी सरकार ने जो है वो ध्वस्त किया है, लाखों में, समझिए घर घर शराब बन रहा है।
जी जी। जी जी। जी, हम लोगों को रिपोर्ट बता देते हैं। Bihar का जो रिपोर्ट है उसमें महाराष्ट्र जो एक विकसित राज्य कहा जाता है, विकसित राज्य मतलब फिल्म इंडस्ट्री है, बड़े-बड़े फिल्म सिटी हैं, वहाँ पे लोग भारी मात्रा में शराब का सेवन करते हैं, लेकिन 13.9% ही कर पाते हैं और Bihar ड्राई स्टेट होने के बाद 15.5% शराब की खपत करता है। अंदाजा लगा सकते हैं जनसंख्या भी ज़्यादा है महाराष्ट्र की Bihar से और क्षेत्रफल में भी ज़्यादा है और वहाँ पे शराब चल रही है, वहाँ वैसे लोग हैं जिनकी सोसाइटी में शराब पीना एक आम बात है।
आगे आपको बताते हैं कि 1 सितंबर से 3 नवंबर तक का हम डाटा दे रहे हैं। ये सारे डाटे जो सरकारी डाटे हैं और इस डाटा के आधार पर Bihar में अभी पंचायत चुनाव चल रहे हैं। पंचायत चुनाव में बड़े स्तर पर कार्रवाई हो रही है, क्योंकि पंचायत चुनाव में वोट को लुभाने को लेकर लोग शराब बांटते हैं और शराब बांटने के साथ साथ इस तरह की जो अप्रिय घटना हो रही है आप लगातार देख ही रहे होंगे। तीन दिन में 35 लोगों की मौत हुई मुजफ्फरपुर, बेतिया, दो जगह पे बड़े कांड निकलकर सामने आए। तीन करोड़ अड़तीस लाख लीटर शराब को जब्त किया गया है पहला फेज में और पूरे Bihar में इस डेट में, यानी 1 सितंबर से 3 नवंबर तक एक लाख से अधिक शराब की भट्टियां जब्त की गई हैं। जो पंचायत चुनाव का पहला फेज है उसमें चौवन लाख छह हजार एक सौ तैंतालीस लीटर शराब, बारह हजार भट्टियां रद्द की गई है, बंद की गई है। सेकेंड फेज छप्पन लाख सोलह हजार सात सौ तिरासी और चौदह हजार चौंतीस भट्टियां बंद की गई हैं। अगर ये हम रिपोर्ट आपको बताने बैठे तो पूरा दिन लग सकता है, लेकिन हम आपको बता देते हैं कि हर पंचायत में 25 अवैध शराब भट्टियां हैं। यानी आप ये खबर देख रहे होंगे तो आप अपने पंचायत का मुआयना करें कि ये जो रिपोर्ट है 25 भट्टियों वाली ये सही है। हम भी जमीनी स्तर पे घूमते हैं, हमने भी देखा है,
देखिए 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 आप सोचिए, पहले नीतीश कुमार 2005 में आए थे, घर कहा आरोप लगता है कि घर घर इन्होंने शराब का दुकान खुलवाया, दोगुना से भी ज्यादा।
दोगुना करवाया था। जी।
मैं आपको बताऊं कि एक मोतिहारी शहर का 2005 तक वहां पर 6 जो है वह लाइसेंसी दुकान था, और जब शराबंदी हुआ था 2005 से लेकर 2016 के बीच में 41 हो चुका था, वहां 35 खुलवाया गया था केवल शहर में। और आप ही का एक से बंद कर देते हैं। आप ज्यादा दुकान खुलवाएं तो इसका मतलब ज्यादा लोग पिए, पीना सीखें, ज्यादा जब खपत हुआ उसका तभी तो दुकान ज्यादा खुला ना।
जी।
और आप सीधे एक एक से बंद करवा दिए तो ये शराब कोई दूध नहीं है, ये कि दूध नहीं मिलेगा तो आप नहीं भी मिला तो कोई बात नहीं है, जो पीने वाला है वो पिएगा ही, चोरी चुपके पी।
जी।
अरे जब घर वाले नहीं सुधार पाते हैं तो आपके कानून बनने से कहाँ सुधरेंगे ये।
जी जी।
तो देखिए ये जो शराबबंदी है, सबसे बड़ा दुखद बात है कि Bihar सरकार को राजस्व का भी नुकसान हो रहा है, लोगों का जान का भी जान को भी नुकसान हो रहा है, लोगों के पैसे भी ज़्यादा लग रहे हैं, आपके अफसर बिगड़ते जा रहे हैं, घुसखोर रिश्वतखोर होते जा रहे हैं, वो शराबियों के और शराब तस्करों के गुलाम बन के रह गए हैं।
नुकसान हो रहा है जी।
तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए आपको कम से कम जो गलती पाँच सालों से चल रही है, इसमें देखिए हम लोग भी शराब का सेवन नहीं करते हैं, शराब गलत चीज़ है ही, लेकिन जो इम्प्लीमेंटेशन इसका किया गया है, जितने लोग इसके आदी हैं उस तरह से नहीं। अब आप नियम बनाए कि हम अंग्रेजी शराब जो है बेच सकते हैं, आप कर दीजिए ना, आप कि आधार कार्ड से लिंक कर दीजिए कि कितने बोतल उसको महीना में मिल सकता है।
हम्म।
आप ये कर दीजिए कि लोकल शराब बेचना जो है दंडनीय अपराध रहेगा, फांसी की सज़ा रहेगी, जो जहरीला शराब या लोकल भट्टी बनाता है उसके लिए कर दीजिए। लेकिन एकाएक से ये दिखाने के लिए, और सारा लोग जानता है, आज नीतीश कुमार और उनकी सरकार भी ये पूरी तरह मान चुकी है कि हमारा प्रोग्राम जो है फेल है, केवल हम कागजों पर दिखाने के लिए जो है ऐसी बातें बोल रहे हैं। नीतीश कुमार का ये कहना है कि जो गड़बड़ पिएगा वो उस तरह होगा ही, तो आखिर ये सोचना चाहिए कि वो गड़बड़ क्यों पिया वो। आप सरकार में हैं, आप ये चीज़ बोल के केवल नहीं बच सकते हैं कि गड़बड़ जो पिएगा वो उसके साथ वैसा ही हो जाएगा। फिर कैसे बिक रहा है वो?
जी।
बनाने वाला कोई दूसरे राज्य का नहीं है वो। वही आपने बताया कि हर एक पंचायत में 25 भट्टी चल रहा है, तो उसी पंचायत में है, और हर एक पंचायत में है। क्या लॉ एंड ऑर्डर काम कर रहा है, क्या पुलिस काम कर रहा है? इसका मतलब यही है कि सरकार जो है एक कहने के लिए कागज पर शराबबंदी है, बाकी सब लोग मान चुके हैं कि इसे कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता है और ख़त्म होने वाला है भी नहीं। कितना भी ये नाक रगड़ ले, कोशिश कर ले, कितना भी बोल लें, ये खत्म होने वाला नहीं है, क्योंकि पाँच साल में हमने देख लिया, खत्म हुआ रहता तो शराबी के लिए भी पाँच साल छोड़ने के लिए बहुत काफ़ी होता है। वो, वो, वो जो है नहीं पीता शराब, लेकिन पी रहा है, पहले से ज़्यादा लोग पी रहा है।
जी। जी।
आप ही डाटा बता रहे हैं कि महाराष्ट्र से ज़्यादा लोग पी रहा है यहाँ ड्राई स्टेट में।
जी जी।
तो पूरी तरह शराबबंदी जो है मजाक बन के रह गया है, और इस मजाक में बहुत सारे लोगों को अपने जान का जान को गंवाना पड़ रहा है।
जी, तो लोकल भट्टियों की वजह से ज़्यादा जहरीली शराब, यानी देखिए कंपनी में जो शराब बनती है उसमें मशीनरी होता है, मशीन से अल्कोहल का मात्रा डाला जाता है, लेकिन लोकल जो भट्टियां हैं, रिपोर्ट है सरकार की हर पंचायत में 25 है, उसके पास कोई मशीन नहीं है, वो अल्कोहल की मात्रा ज़्यादा डाल देते हैं और जिसकी वजह से जी रसायन से, जिसकी वजह से लोगों की जान जा, जा, चली जाती है, आंखों की रोशनी चली जाती है।
अरे स्पिरिट से, रसायन से बनाते हैं।
इसके लिए जिम्मेदार कौन है? आप हर पंचायत में एक प्रहरी रखते हैं जिसकी जानकारी शायद पंचायत में कम लोगों को ही होती है, वो सरकार का गुप्तचर होता है, प्रशासन का गुप्तचर होता है।
एक और चीज मैं चर्चा कर दूं,
क्या उसको पता नहीं है कि पंचायत में 25 भट्टियां चल रही है?
हाँ एक और चीज देखिए ना, आप हमेशा खबरों में सुनते होंगे हर एक महीने पुलिस टीम पर जो है हमला होता है, शराब तस्करों ने हत्या तक हो जा रहा है।
जी, शराब माफिया कर देते हैं,
सीतामढ़ी में जो है एक दरोगा की हत्या हो गई, फिर से जो है आप Bihar से पकड़ने के लिए बंगाल में जाते हैं शराब माफिया को, उसकी हत्या हो गई पुलिस वाले की। कितना बार जो है, हाँ कितना बार मॉब लिंचिंग होता है पुलिस वालों के साथ।
मॉब लिंचिंग हो गया।
तो आखिर सोचिए ना आप कि क्या ये हो रहा है Bihar में। देखिए कुछ चीज़ जो है वो सच्चाई है, शराब जो है अब सच्चाई बन चुका है, बहुत सारे लोग इसको खराब नहीं मानते हैं। केवल आप जो है महिला वोट, महिला महिलाओं की संख्या बहुत ज़्यादा है शराब पीने वालों की।
जी।
गांव में चले जाइए, बहुत सारे इलाके जहाँ महिलाएं डेली पीती हैं शराब, वो काम करने वाली महिला पीती है, हायर सोसाइटी के लोग पीता है शराब।
जी जी, ईंट भट्टियों पर जी जी।
तो देखिए ये जो है इसको आप बहुत बड़ा एक हाइप बना कर रखे कि महिलाओं के कहने पर, महिलाओं के कहने पर, ठीक है आपने किया ये, लेकिन इस तरह कानून नहीं बनाए जाते हैं। कानून बनाने के क्या आप हर एक चीज़ में सोचिए ना कि इनसे जब जनसंख्या कानून के बारे में बोला तो जागरूकता महिलाओं को बिना जागरूक किए हो तो भाई महिलाओं को आप जागरूक करें उसके लिए कि अपने पतियों को, अपने भाइयों को, अपने बेटों को वो शराब के, के अवगुणों के बारे में बताएं। ये सामाजिक सुधार है। सामाजिक सुधार रातों रात नहीं होता है। सामाजिक सुधार कानून बनाने से खत्म नहीं हो जाता है। इसके लिए जागरूकता जब फैलाने की जरूरत होती है।
जी।
तो हर एक चीज़ में कानून देखिए पूरी तरह फ्लॉप है और जिम्मेदारी तो लेना ही पड़ेगा। थानेदार और चौकीदार को केवल सस्पेंड कर देने से आप सोच रहे हैं कि ये शराबबंदी खत्म हो जाएगा, लगाम लग जाएगा, कुछ नहीं होने वाला है। इस तरह भी आपके कानून में कहा जाता है Bihar में कि घूस लेते हुए पकड़े जाते हैं तो घूस दे के ही बचते हैं। वो थानादार अगर सस्पेंड होगा फिर पैसा देगा वो, अगला जगह उसका पोस्टिंग होगा, जो नया आएगा वो भी पैसा दे के आएगा और उसका जो पैसा जो डिसाइड होगा वो भी शराब के ही आधार पर डिसाइड होगा कि कितना उस इलाके में खपत होता है। सारा लोग जान रहा है कि Bihar जो है, Bihar के अफसर जो हैं, पुलिस वाले जो हैं, वो शराबबंदी के नशे में झूम रहे हैं। वो शराबबंदी जो है उनके आय का एक बहुत बड़ा साधन हो चुका है।
जी।
शराबबंदी जो है वो उनके लिए काफ़ी आसान एक हो चुका है कि किसी को पकड़ना है, फंसाना है, एक बोतल रख दिए, फंसा दिए हैं आप। मुझे तो इतना कुछ पता है कि कोई अगर रात को आ रहा है तो पुलिस वालों के द्वारा जो गश्ती टीम होती है रात को, वो शराबबंदी में फंसाने के नाम पर उनके हाथ की अंगूठी, गले का चेन और मोबाइल तक ले लेते हैं वो लोग, पर्स में का पैसा तक ले लेते हैं। क्या सिखा रहे हैं आप पूरे Bihar के अफसरों को, किस लत में फंसा रहे हैं कि आज हर एक पुलिस वाला जो है कितना अपराधी पकड़ता है ये तो पता नहीं। पटना में तेरह तेरह आईपीएस की पोस्टिंग की गई है, रोज एक दो तीन हत्या होती है, बड़े बड़े लोगों की हत्या होती है, क्योंकि सारे लोग को शराबबंदी के नशा लगा हुआ है, उसी के नशा में लोग झूम रहा है लोग।
जी।
और ये Bihar के लिए बहुत घातक हुआ। शराबबंदी करना जो है वो शराब बिकने से ज़्यादा खतरनाक Bihar में हो चुका है।
तो Bihar में शराबबंदी है। Bihar में दो चीज़ पर ज़्यादातर सरकार कठोर कार्रवाई करती है, बालू और शराब। ये दोनों माफिया सरकार के लिए घातक सिद्ध होते हैं। हमेशा पुलिस बल पर हमला कर देते हैं, कई मंत्री फंसते हुए नजर आते हैं, कई सारे कारनामे Bihar में होते रहते हैं। सरकार को ज़रूरत है इन सब चीज़ों पर एक्शन लेने की और सबसे बड़ी ज़रूरत है आत्ममंथन करने की। इस बात की आत्ममंथन कि Bihar में शराबबंदी होते हुए भी कई लोगों की जान जा रही है। इस बात की आत्ममंथन करने की जरूरत है कि Bihar में शराबबंदी वोट बैंक का मुद्दा बनकर नहीं रहना चाहिए। महात्मा गांधी ने जिस समस्या के लिए शराबबंदी की थी, जिस बात पर मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि महात्मा गांधी के रास्ते पर चल रहे हैं, तो Bihar उस रास्ते पर अभी नहीं चल रहा है। कम से कम उस पर मुआयना करने की जरूरत है, उस सभी चीज़ों पर बैठकर बातचीत करने की जरूरत है। सर्वदलीय की बात चलती है तो सर्वदलीय बैठक बुलाकर इस पर मंथन होनी चाहिए कि क्या Bihar में शराबबंदी सही रूप से चल रहा है, अगर नहीं चल रहा है तो इसका इम्प्लीमेंटेशन जो है फिर से किया जाए या शराबबंदी को फिर से विड्रॉ कर लिया जाए। हालांकि कोई भी चीज़ विड्रॉ करना खराब बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है। शराबबंदी लागू हुई थी इसके पहले भी, Bihar सहित कई राज्यों में लागू है, वहां भी स्थिति यही है। लेकिन सबसे ज़्यादा किरकिरी Bihar के ही क्यों हो रही है? क्योंकि अपने आपने सबसे ज़्यादा कठोर कानून बनाया है। हालांकि देखने वाली बात यह हुई कि जब मामला अब निकला है तो कहां तक निकल कर जाती है। लगातार हर दिन लोगों की मौत होती है, इस पर मुख्यमंत्री जी का बयान, सरकार के मंत्री का बयान और सरकार के जो इस मद्य निषेध विभाग के जो मंत्री हैं उन्होंने तो सीधे तौर पे कहा है कि हम लोग जांच करवा रहे हैं। ये जांच कब तक होगी? सात दिनों में ये पता लगता है कि शराब से मौत हुई थी या बिना शराब पिए हुए मौत हुई थी। इस कारण को जानने में जब सात दिन लग जाता है तो इतने मौत की जो जिम्मेदारी है वो सरकार की तरफ से कौन लेगा? और लगातार जो चर्चा होती है कि विपक्ष की साजिश है तो उसको पकड़ा जाना भी सरकार के लिए ही, सरकार का ही काम है। तो देखने वाली बात यह होगी कि इस मामले को लेकर अब सरकार की तरफ से क्या कुछ निकल कर सामने आता है, जो कुछ भी अपडेट होगा हम आपको देंगे। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए नमस्कार।